आज की वीडियो शेयर करते में मुझे एवर यूथ का एक एड याद आ रहा है जिसमें की पालर वाली कहती है ओ यू आ लेट अब फेशल के लिए चाहिए दो घंटा अब ग्लू आएका दो दिन पार पिट मुझे जो चाहिए इंस्टेंट ग्लू और इंस्टेंट ग्लू के चेकर में वो चेक देते हैं एवर यूथ का पी लॉफ मास्क मैं सोच नहीं हूं यारी पी लॉफ मास्क या पैरबन प्री होता है आपको क्या लगता है नहीं ना बट मैं अगर आपको ऐसा फेशल आपके साथ शेयर करूं जो कि इंस्टेंट ग्लू देखा आपके चेरे की रंगत को निखारेगा आपके चेरे पर लगसे एक निखार लेके आएगा एक भी पैसा निखाच होगा पैदबर प्री होगा और दो दिन कंचजार भी नी करना होगा कि ग्लू आएगा दो दिन बार जी नहीं तुरत आएगा अब बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल इशायरा पे और मैं हम स्मृती कैसे वाप सब उमीद करती हूँ आप सब स्वस्त होगे अपना बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे होगे और बहुत जादा पॉस्टिव होगे आज किस वीडियो में मैं के साथ इक पढ़ स्वाटी का सीजन और साथ नौरात भी चल रहे हैं और इद भी आने वाली है तो अपी स्किन को प्यांपर करना तो बनता है और ऐसा होता है कभी-कभी घर्मिया आवे हैं है अग गर्मियों में क्या होता है जब आप मेकप करने जाते हो तो उससे पहले बहुत जादा स्वे आपको पसीना भी नहीं आएगा आपको जो मेकप में बहुत जादा फ्लॉलेस होगा यह तुरण इस्टेंट ब्लीच का काम करेगा क्योंकि यहां पर में जो इंग्रीडियन डाली है बहुत जादा अपेक्टिव है तो दोस्तों मैं हो इशारा चैनल का नाम में इशारा कि मेरा परिवार खुश है अगर आप रीचाहते हैं और आप इंट्रेस्टेट और ऐसे घरेलू चीजों में तो आपको करना है मेरी चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइब और शेयर अपनी फ्रेंड्स और फैमली के साथ तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं ब बड़ी उट्सुकता पूरवर फ्रिज खोल के तमाटर निकाला पर वहां पर टमाटर नहीं थे चुछ चुछ बच्चे बच्चे हुए थे उसी को गया उपर से कट किया है बाकी तो घर में है खतम हो चुछा था मेरे ध्यानी निया चलिए कोई ना मेरे काम तो हो गया बा तो यहां पर मैं की ना मुझा कोई फिर वहां कि मेरे को ङुगा तो इसके लिए फिर हमें चाहिए एक अधा चावल का आटा चावल का अटा चावल का स्कूरी एक सीक्रेट है और मैं इसमें डाल दूँगी चावल का आटा यह हमाये चेहरे की रंगल को बहुत अच्छे से निखाता है हमाये चेहरे के जो पोर्स है उसको क्लोस करता है हमाये चेहरे पे एक अगर आपकी एक्सेस ओल बन रहा है तो उसको यह कम करेगा नेक्स इंग्रीजिएंट जो हम यहां पर डालेंगे वह है मुलतानी मिट्टी मुलतानी मिट्टी का तो मताँ से नहीं मेरे का सब बहुत पहले से यूज होता है कितना जाद असको लोग यूज करते हैं हमाये चेहरे के दागभबों को रिजूज करता है पिंपल से मेरे चू मुलतानी मिट्टी मुलतानी मिट्टी आधा चमची लीजे वन टाइम यूज है अगर आप दो तीन लोग और आपकी बहने कर रही चाची कर रही तो आप एक चमच ले तो मैं लोग इसका आधा चमच चिक है इसके बाद हमको लेना है आधा ही चमच कॉफी जो कि मैंने पह चमच करना है मिक्स लेकर साथ में एक इंग्रीडिव और मिलाओंगी जो हमारे स्किन के एंटी इंफ्लमेटरी प्रॉपर्टी से भरपूर है एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी से भरपूर हमाय चेरे पर इंफेक्शन नी आने देगा हमाय चेरे गुबल को साफ सुतरा करके रखेगा और घजनी आगे यह बहुत सारी प्रॉब्रम साथ में लेकर आती है तो मैं इसमें मिलारीन देखिए यह क्या है वाइल टर्मेक यानि कस्तूरी हल्दी अगर आपके पास नहीं है तो आप घर की भी ले सकते है थोड़ी से इसको निकालते समय इतनी जाद स्क आती है बिल्कुल प्योर है तो यह थोड़ी से मैंने चुटकी भर ली है क्या आप जादा ले लोगे तो चेहरें पीला पीला हो जाएगा पता चेहरा रंगत निकाने चकर में चेहरां पीला हो जाएगा अब क्या करना है अब आपको इन सारी चीजों को अच्छे से कर लेन आप देखते रह जाओगे बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलने वाला है अब हमने इन सब चीजों को अच्छे से कर लिया है मिक्स अब हम क्या करेंगे आप बारी आती इस टमाटर लीजे और इसको आपको इसमें करना है बिल्कुल अच्छे से रुभो देना है और इसके आपको करनी है हलके हलके हातों से मसाज अच्छा अब आपको मसाज कितनी देर करनी है। आप मसाज यआद 2-25 निट तो करी ले ना अब ये रनी चीज़े होता ही न 좀 फारा दो है तो जोड़ासा तो टाइम लेती ही लेती ही किम साल गया अपका लिंश कर uz canvas नेश हिी होती है and vitamin c फ़ती चीज़ों में होती है वो हमाइऄ चेरे पर bleach कां पर इस वह सीकत candle या समय हो तो जैसे खेल य सुझे ह। बहुत अब क्या एक सटस्थ मत करना है कि ऐसा अआज अब मिलती हूं आपसे 20-25 मिनट बाद अब मुझे पूरे हो गया है 20-25 मिनट अब देखें आपको दिखाती है रिजल्ट को मारी जो क्या जिटर्ट मिलता है सच बता रही हूं मुझे इसनी राज़ा सैटिस्पेक्शन होता है जब मैं DIY करते हूं आपसा शेयर करते हूं अब लेकिन अच्छे इतने अप्टिव होते हैं इस तरीके से आपको कर लेना है क्लीं करने के बाद आपको एक step और करना है जो कि बहुत जादा जरूरी है उससे आपके चहरे पे चाहर लगने वाला है बज़ा ही आना है तो चलिए आपके समुन मैं इतना तो को पोछ ती तो मैं इसको लॉमन पानी से यानि की नल की पानी से दो के आपको डिखाती इसे में बताती है आपको नेक्स्ट सेप क्या कर जागा है आप लोग जरूर यह वाली रेविडी करना और मुझे आके बताना यार कैसा रिजर्ट मेरे कहने पर जरूर ट्राय करना कसल से आप जो लोग बड़े-बड़े पेस्वाश सब भूल जाओगे और यार देखें मेरे पिंपल निकल आया है अभी नया निकल आया तो लाल लाल स तो इसके बाद आपको क्या बढ़िया मैं आपके साथ शेयर कहूंगी मुझे जेल क्रीम इसको आपको बनाना है 2 मिट लेगा जिसको आपको लगाना है और इसकी मसाज करनी तो आपको लेना है थोड़ा सा अलवेरा जल लगभख आधा चमच के लगभख जितने में आप मसाज करो मैंने ही लिया हुआ है पतंजली कोई ले सकते हो और इसके बार आपको इसमें मिलाना है अगर आपको फिंपल निकलाया हुआ अगर आपको फिंपल की जिएक हाँ आपको बहुत जल्दी पिंपल की हो जाएगा और दाग भी नहीं पड़ता है तो इसमें जो है आपको थोड़ा सा मिलाना है लगभख आधा ही चमच खानी वस्ट यह तो इंग्रीजिएंस अब आप चहरे आपको अच्छे अरह कोई एक चेस नहीं वस्ट गा कोई तोट थेक्स उसमें निम्लीग unfairा कि कुछ भी लगातीका ुफटल की जहले ज़रवत नहीं परेगी तो इसको आपको मसाज करना है में मसाज करना है 5-10 मिन और इसको मसाज करने के बाद जो है मैं आपको इसका result दिखाती हूँ दोस्तों मैंने 10 मिन तक अपने चेहरे भी मसाज कर ली है आपको लीज डिखाता है तो अंजस अंधा निफा बहर रहता है अब मैं आपको अपने तरह कर देखाती हूँ तो अंदा तरह को अंधा आपको मैं शेया का टी तो यह का इए लिजिए ध कर दिजिए यान and help me to reach 7K तो मिलते हैं अपने नेक्स वीजियो में बीच अमेजिग अप्थे क्वीक रेमिडी के साथ जो आपकी स्किलल पे बहुत जल्दी अपेक्स तरेगा और बहुत अच्छा साई कि लोग की आएगा तो मिलते हैं अपनी नेक्स वीजियो में तुल दे, बाई, टेकेर, रादी रादी